हेलो स्टूडेंट्स, तो लास्ट टाइम हम लोगों ने जो डिस्कस किया था वो था कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर हम लोगों ने डिस्कस किया था। कंडक्टर जो अपने अंदर से करंट को इजीली फ्लो होता है, इंसुलेटर जो करंट को फ्लो नहीं होता था। सेमीकंडक्टर के बारे में मैंने बताया था कि वो चलाओ कम, वो टेम्परेचर के साथ बिहेव करता है, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ा दूंगा तो it behave as a conductor, temperature या रूम टेम्परेचर के आसपास ले आऊँगा तो किसकी तरह बिहेव करेगा वो, इंसुलेटर की तरह। बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, इलेक्ट्रिक सिंबल। हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, इलेक्ट्रिक सिंबल के सिंबल्स किस तरह के बनाए जाते हैं। तो पहला जो सिंबल है वो इलेक्ट्रिक वायर का है, और वायर का सिंबल जो बनता है ओनली एक स्ट्रेट लाइन बनता है, ठीक है। वायर को जब भी मैं रिप्रेजेंट करूंगा किससे रिप्रेजेंट करूंगा, एक स्ट्रेट लाइन से, ठीक है। अब वो लाइन कैसी भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, किसी भी तरह की हो सकती है। ये एक लाइन से मैं किसको रिप्रेजेंट करूंगा, इलेक्ट्रिक वायर को। जब भी वायर बनाऊंगा आगे फ्यूचर में कैसे बनाऊंगा, इस तरह की लाइन से। बात करते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब की। ये बल्ब का सिंबल इस तरह का होगा, ये बल्ब का सिंबल है, ठीक है। एक गोले में, एक सर्कल में पैक कर सकते हो बल्ब को। कुछ लोग बल्ब को दो तरह से बनाते हैं कि ग्लो कर रहा है या ग्लो नहीं कर रहा है। अगर ये ग्लो करने का रिप्रेजेंट करना है तो ऐसा कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है ये करना ही है, इस तरह कर सकते हैं। ये बल्ब ग्लो कर रहा है, ये नहीं कर रहा है, ज़रूरी नहीं है बनाए, लेकिन हाँ कभी कभी बना देते हैं कुछ लोग। Switch open, switch off, open लिखा हुआ है, ओपन इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ऑफ, मतलब स्विच ऑफ है या फिर ओपन है। ये इस तरह दिखेगा, देखिए ये स्विच ओपन है या फिर ऑफ है, ठीक है, मतलब इसमें करंट फ्लो नहीं होगा, स्विच ओपन या फिर स्विच ऑफ, ठीक। यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट दिया हुआ है स्विच क्लोज। तो स्विच जो क्लोज होगा वो इस तरह का दिखेगा। स्विच क्लोज मतलब ऑन है, अभी सर्किट में से करंट इजीली फ्लो हो सकता है। यहाँ पर स्विच ओपन है मतलब ऑफ है, ओपन को ऑफ बोला है, ठीक है, क्लोज को ऑन बोला है, ठीक है। तो ये किसकी तरह बिहेव करे, करंट फ्लो होगा यहाँ पे, ये स्विच ऑन है। की ओपन की बात करते हैं, ये की ओपन है मतलब ये ऑफ है, मतलब करंट फ्लो नहीं होगा। क्वेश्चन आता है कि यार ये दोनों स्विचेस और की अलग अलग क्यों बनाए हैं। तो स्विचेस क्या होते हैं जो अपने घरों में ELECTRICITY के ऑन ऑफ करने में काम में लेते हैं, वो क्या होते हैं आपके स्विचेस होते हैं। देखा होगा आपने नॉर्मली अपने घरों के बोर्ड में लगे होते हैं, वो क्या है, स्विचेस हैं। लेकिन बात करते हैं की की, तो की क्या होता है आपका, ये एक प्रैक्टिकल पर्पसेज में काम आती है की, ठीक है। प्रैक्टिकल परफॉर्म करने में, फिजिक्स का प्रैक्टिकल परफॉर्म करने में काम आती है, वो होती है आपकी की, ठीक है। इसका सिंबल कैसा होगा, इस तरह का, अगर ऑफ है तो, और अगर ये ऑन है तो इसका सिंबल कुछ इस तरह का होगा। मतलब आपने बीच में क्या किया हुआ है, पाथ टू कंप्लीट किया हुआ है। पहले क्या था, पाथ इनकम्प्लीट था, अभी क्या है, पाथ कंप्लीट है, ठीक है।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का जो सिंबल होगा कुछ इस तरह का होगा, ये सिंबल होता है इसका रेजिस्टेंस का। अब रेजिस्टेंस होता क्या है हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। फर्स्ट ऑफ ऑल इस लेवल पे हम लोग डिस्कस नहीं करते रेजिस्टेंस के बारे में। रेजिस्टेंस क्या है? Resistance is the property of substance which oppose the flow of current. क्या बोला मैंने कि रेजिस्टेंस क्या है? एक सब्सटेंस की प्रॉपर्टी जो क्या करती है, करंट के फ्लो को अपोज करती है। Resistance is the property of substance which oppose the flow of current, जो कि करंट के फ्लो को क्या करती है, अपोज करती है। मतलब सपोज that किसी पाथ से अगर करंट जा रहा होगा तो रेजिस्टेंस अगर वहाँ हुआ तो क्या करेगा, करंट के फ्लो को अपोज करेगा। ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था बेस्ट कंडक्टर क्या है आपका, सिल्वर। अब कॉपर को बेस्ट कंडक्टर क्यों नहीं लिया गया? Because उसके अंदर कुछ रेजिस्टिव प्रॉपर्टीज होती हैं, वो 100% करंट को पास नहीं करती। अगर वो कुछ 100% करंट को पास कर देती, it means वो 100% करंट को पास करे, इसका मतलब उसके अंदर रेजिस्टेंस बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक है, और वो रेजिस्टेंस अगर उसमें थोड़ा भी है, 5% भी है, तो क्या करेगा, करंट को अपोज करेगा, वो करंट के फ्लो को अपोज करेगा। ठीक है, तो रेजिस्टेंस क्या परमानेंटली नहीं रोकता है, this is not insulator, permanent नहीं रोकता, बस कुछ अमाउंट ऑफ करंट को रोकने की कोशिश करता है। रेजिस्टेंस कहलाता है, सिंबल इसका इस तरह का है। I think आप लोगों के लेवल पे पूछा भी नहीं जाएगा, लेकिन मुझे लगा तो मैंने बता दिया यहाँ पर। अमीटर की बात करते हैं, बहुत आसान है। अमीटर को इस तरह बनाएंगे और वोल्ट मीटर का सिंबल कुछ इस तरह बनाएंगे। अमीटर करंट को मेजर करेगा, वोल्ट मीटर पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करेगा। अमीटर किसको मेजर करेगा? करंट को मेजर करेगा। और वोल्ट मीटर किसको मेजर करेगा आपका? पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करेगा। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस कंफ्यूज ना हो, बता दूंगा आगे जैसे हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। तो ये किसको मेजर करने के, वोल्टेज को मेजर कर सकता है, आप ये बोल दीजिए डायरेक्टली। वोल्ट मीटर किसको मेजर करता है? वोल्टेज को। पोटेंशियल डिफरेंस ना भी बोले तो चलेगा, क्या बोलेंगे, वोल्टेज को मेजर करता है। फ्यूज, फ्यूज एक सेफ्टी पैरामीटर है जो कि घरों के मेन सप्लाई में लगाया जाता है और इसका जो सिंबल बनता है इस तरह का बनता है। आपने नाम भी सुना होगा फ्यूज़ का कि फ्यूज़ उड़ गया है। फ्यूज़ क्या है ये डेफिनेटली आपके एज में अगर नहीं सुना होगा तो आपके पेरेंट्स ने ज़रूर सुना होगा। फ्यूज़ अभी तो क्या हुआ है, आज कुछ टाइम पहले, कुछ सालों पहले फ्यूज़ को रिप्लेस कर दिया गया है एमसीबी से, एक डिवाइस से, नई डिवाइस है, नई इन्वेंशन थी, उसको हम लोगों ने फ्यूज़ को रिप्लेस कर दिया है with the help of MCB। MCB था उसका नाम, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर बोलते हैं उसको, एमसीबी। तो आजकल हम लोग एमसीबी यूज़ करते हैं, फ्यूज़ को रिप्लेस कर दिया गया है। फ्यूज़ हम लोग बहुत कम काम में ले जाते हैं आजकल। सेल की बात करते हैं, सेल को मैं किस तरह रिप्रेजेंट करता हूँ, ये सेल का रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, एक बड़ी लाइन और एक छोटी लाइन से हम लोग किसको रिप्रेजेंट करते हैं, एक सेल को। फॉर एग्जांपल सेल आपका इस तरह का पड़ा हुआ है, ये आपका सेल है और ये इस तरह पड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल और ये नेगेटिव टर्मिनल। ठीक है, जितने ज़्यादा सेल बना ले, लेकिन पैटर्न सबका ये रहने वाला है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अब बात करते हैं हम बैटरी की।
Combination of more than one cell is called battery. यहाँ पर कितने सेल लगाए हुए मैंने, यहाँ पे 1 2 3, 3 सेल कनेक्ट किए हुए हैं, ठीक है। तो combination of more than one cell क्या कहलाता है आपका बैटरी। कितने भी सेल लगा सकता हूँ एक बैटरी में मैं, ठीक है। और कैसे कनेक्ट होते हैं ध्यान रखना, बैक टू बैक कनेक्ट होते हैं। एग्जाम्पल के लिए ये देखिए कितने सेल लगाया मैंने, ये पहला सेल पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, इस तरह कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका battery. Combination of more than one cell, अगर दो भी लगाऊंगा तो भी बैटरी कहलाएगा, ठीक है। वायर जॉइंट, वायर जॉइंट क्या होता है, मान लीजिए एक वायर कहीं से जा रहा है और मैं बीच में क्या कर दूं, उसके ऊपर जॉइंट लगा दूं इस तरह, एक और वायर कनेक्ट कर दूं, तो ये क्या हो गया आपका वायर जॉइंट, ठीक है। ये वायर जॉइंट कहलाता है, ठीक। अब बात करते हैं वायर क्रॉसिंग की। इस तरह वायर जा रहा है, ये आपका क्या हो गया वायर क्रॉसिंग, एक वायर के ऊपर से दूसरा वायर निकाल देना। ये देखिए अभी मैं आपको ये दिखाऊंगा तो कैसा लगेगा आप लोगों को कि वायर एक दूसरे पर ओवरलैप क्रॉस कर रहे हैं, मतलब एक दूसरे टच कर रहे हैं, लेकिन रियल में क्या है ये देखो, क्या टच कर रहे हैं एक दूसरे से, नहीं। तो वायर क्रॉस दिखाना कैसे, इस तरह रिप्रेजेंट करना है वायर क्रॉसिंग। एक वायर दूसरे वायर के ऊपर से क्या कर रहा है, ओवरलैप करके जा रहा है, वो कहलाता है आपका वायर क्रॉसिंग, ठीक है। ये इसके सिंबल है, आप लोग सबको नोट डाउन कर लें, वीडियो को पॉज करें, रोक दें थोड़ी देर के लिए और इसको नोट डाउन करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपकी मॉड्यूल में ज़्यादा नहीं दिया हुआ है, थोड़ा सा दिया हुआ है, लेकिन आप इसको पूरे को नोट डाउन करें, काम आती है सारी चीज़ें, ठीक है। इसको एक बार पॉज करके नोट डाउन करें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक के लिए। काफ़ी आसान है ये, और ये क्लास 6 में पढ़ रहे हैं आप, 7th में भी एज it is काम आता है, 8th में एज it is काम आता है, इवन 10th में भी कभी कभी काम आ जाता है। मतलब काम तो आता है तब तक आपको यूज टू हो चुका होता है, ठीक है। काफ़ी आसान है ये, एज it is याद होना चाहिए, सिंबल कभी चेंज नहीं होते, एज it is रहते हैं, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, इलेक्ट्रिक सर्किट। अभी इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, काफ़ी आसान। The path through which electric current flow, ऐसा पाथ जहां से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है वो इलेक्ट्रिक सर्किट कहलाता है। मैंने डेफिनेशन क्या बोला, the path through which electric current flow, ऐसा पाथ जहां से क्या होता है आपका इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है, वो क्या कहलाता है आपका इलेक्ट्रिक सर्किट, ठीक है। अब इसको मैंने दो पार्ट में कैटेगराइज किया हुआ है। पहला है ओपन इलेक्ट्रिक सर्किट, ये CKT circuit का शॉर्ट फॉर्म है, और एक होता है क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट, ठीक है। तो पहले हम किसकी बात करने वाले हैं, ओपन इलेक्ट्रिक सर्किट की। अब ओपन इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होगा, देखो, when Switch और key in the circuit, when switch और key in the circuit is open है तो हम क्या बोलेंगे, when switch और key in the circuit is off या फिर open and there is a breaking in the conducting wire, and there is a breaking in the conducting wire. मैंने ओपन के लिए क्या बोला कि when switch और key in the circuit is off, switch और की या तो क्या हो, ऑफ हो, या फिर वायर में कहीं ब्रेकिंग हो, वो कहलाता है आपका ओपन इलेक्ट्रिक सर्किट। आप समझ रहे हैं, या तो स्विच और की ऑफ कर दूं मैं या फिर वायर में ब्रेक कर दूं, दोनों ही सिचुएशन में करंट फ्लो नहीं होगा। In short open electric circuit में करंट फ्लो नहीं होगा। क्या आपको समझ में आ रहा है? लाइन काफी क्लियर लिखी हुई है इसके अंदर। क्या बोला हुआ इसने, when switch और key in the circuit is off, या फिर ऑफ के साथ में और क्या लिख सकता हूं, ओपन, पहले भी लिखकर बताया अभी अभी मैंने, ठीक है। अब मैं इसको बनाता हूं तो कैसे बनाऊंगा, देखिए ये सर्किट है, ये क्या बनाया मैंने, बल्ब बनाया। ये जो लगा रखे हैं मैंने, क्या लगा रखे हैं, ये वायर्स कनेक्ट किए हुए हैं, ये भी एक वायर है, और वायर से क्या कनेक्ट कर रहा हूँ मैं, ये क्या है, ये बैटरी है या सेल है, ये पॉजिटिव है, बैटरी है, और ये नेगेटिव टर्मिनल है। और स्विच और की, मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर स्विच कनेक्ट कर देता हूँ, ये स्विच है और स्विच क्या है, ओपन स्टेट में दिख रहा है। तो इसने क्या बोला कि स्विच और key in the circuit is open, switch और की क्या हो सर्किट में, ओपन हो, या फिर वायर में कोई ब्रेकिंग हो। अभी ओपन होगा तब भी करंट फ्लो नहीं करेगा, या फिर वायर में कहीं ब्रेकिंग होगा हो जाए इस तरह तब भी आपका करंट फ्लो नहीं करेगा, वो कहलाएगा आपका ओपन इलेक्ट्रिक सर्किट। अब बात करते हैं क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट की। यहां कर देता हूं क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट कैसा होगा, सिंपल डेफिनेशन क्या बोलेंगे, स्विच और key in the circuit is on. On को क्या बोल सकते हो आप, क्लोज, बताया हुआ है। When switch or key in the circuit is on and there is no breaking, यहां पर क्या था, there is a breaking, यहां क्या है, there is no breaking, there is no breaking in the conducting wire, there is no breaking in the conducting wire. ठीक है, वायर में कोई ब्रेकिंग नहीं हो और स्विच और की क्या हो आपका, ऑन हो। तो यहां पर मैं इसको इस तरह ड्रॉ कर देता हूं, काफी आसान है। ये आपका फिर से अगेन एक बल्ब, ये कनेक्ट कर दिया मैंने और ये इस बार मैं की लगा देता हूँ यहाँ पे। ये आपका प्लस माइनस, ये क्या आपका बैटरी है, ये आपका की है, और की क्या है यहाँ पे ऑन स्टेट में है, और ये बल्ब है। तो क्या होगा, आपका करंट फ्लो होगा, और करंट जब फ्लो होगा तो बल्ब आपका ग्लो करेगा जब की ऑन होगा। और वायर में कोई ब्रेकिंग नहीं है, ठीक है। यहाँ पर वायर में ब्रेकिंग भी हो सकती है और स्विच ओपन भी हो सकता है, मतलब ऑफ भी हो सकता है। तो करंट फ्लो नहीं होगा स्टेट में, और यहाँ पे करंट फ्लो होगा, ठीक है। ये आपका स्विच और की फिनिश, यहाँ पर इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट। क्या आप डेफिनेशन दे इलेक्ट्रिक सर्किट का, the path through which electric current flow, ऐसा पाथ जहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है वो कहलाएगा इलेक्ट्रिक सर्किट। दो पार्ट में क्लासीफाई किया, ओपन सर्किट और क्लोज सर्किट। ओपन सर्किट में हमने क्या बोला, स्विच, ये एस स्विच है ये ना, शॉर्ट फॉर्म है ये स्विच, और key in the circuit is off and there is a breaking in the conducting wire. Wire में कहीं ब्रेकिंग हो जाए, वायर टूट जाए तब भी करंट फ्लो नहीं करेगा। यहाँ पर क्या बोला, वायर में ब्रेकिंग नहीं होना चाहिए, नो ब्रेकिंग, और स्विच और की आपका क्या है यहाँ पर ऑन होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए, ठीक है। तो ये कहलाएगा आपका ये कहलाएगा क्लोज इलेक्ट्रिक सर्किट और वो कहलाएगा आपका ओपन सर्किट, ठीक है। इसमें करंट फ्लो होगा, बल्ब ग्लो करेगा। एक इंपॉर्टेंट बात जो मैं बताने वाला था, ये जो मैं एलिमेंट्स लगाए हैं, बल्ब, बैटरी, की, कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप यहीं लगाएं। अगर आपका मन कर जाता है आप बैटरी यहाँ भी लगा सकते हैं, there is no boundation, आपका जहाँ मन करे लगा दो, कोई बाउंडेशन नहीं है। पूरा सर्किट आपका है, पूरा वायर आपका है, जिसका जहाँ सही लगता है वहाँ लगा दो, ठीक है। यहाँ लगा सकते हो, यहाँ लगा सकते हो, यहाँ जहाँ मन करे लगा दो आपको, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो काफ़ी आसान है ये, और इसमें कोई क्वेश्चन है तो डायरेक्टली पूछ सकते हो, ठीक है। और एक बार रिवाइज ज़रूर करके देखें इसको खुद से। Thank you.